जै शी रादे शी चैतन्य चर्टावली के इससे पूरु के भाग में आपने महा प्रहुका दिव्यो उनमाद इसके विश्रय में कता का श्रमन किया अव गोवधन के ब्रहम से चटक गिरी की ओर कमन चैतन्य इस्तव कल्प व्रिच में कहा गया है समीपे नीला द्रेश चटक गिरी राजस कलना दै गोष्ठे गोवर्धन गिरी पतिम लोक तुमिते हैं व्रजन श्मीत युक्त्वा प्रमदयो तावन वधिर्ते गणही स्वेर गवरांगो हिर्दे उदैन माम मदयते श्री रगनात दास गोष्वामी कहते हैं नीला चल के निकट समुद्र की बालुका के चटक परवत को देखकर गोवर्धन के विर्हम से मैं गिर्राज गोवर्धन के दर्शन करूंगा ऐसा कहकर महाप्रव उस ओर दोड़ने लगे अपने सभी विरक्त व्यष्णवों से व श्टित वही गोरंग हमारे हिर्दय में उदित होकर हमें पागल बना रही हैं महाप्रव की अब प्राय तीन दशाएं देखी जाती थी अंतर दशा अर्ध बाहे दशा और बाहे दशा अंतर दशा में वे गोपी भाव से या राधा भाव से श्री चिश्न के विरह में मिलन में भात भात के प्रिलाब किया करते थे अर्ध बाहे दशा में अपने को कुछ कुछ समझने लगते और अब थोड़ी देर पहले जो कुछ देख रहे थे उसे ही अपने अंतरंग भक्तों को सुनाते थे और उस बाहो के बदलने के कान पश्याता प्रिकट करते हुए इस प्रकार उनकी तीन ही दशाएं भक्तों को देखने में आती थी तीसरी दशा में तो वे बहुत ही कम कभी कभी आते थी नहीं तो सदा अंतर दशा या अर्ध बाहे दशा में ही मग्न रहते थी इसनान, शयन, भोजन और पुश्रुत्तम दर्शन ये तो शडीर के सुभाव अनसार सुते ही संपन होते रहते थी अर्ध बाहे दशा में भी इन कामों में कोई विग्न नहीं होता था प्राय उनका अधिकान शमय रोने में और प्रिलाप में ही बीचता था रोने के काण आँखें सदा चढ़ी सी रहती थी निरंतर की अस्तो धारा के काण उनका वश्चेश थल सदा भीगा ही रहता था अस्तों की धारा बहने से कपोलों पर कुछ हलकी सी पपड़ी पड़ गई थी और उनमें कुछ पीलापन भी आ गया था रामानंद राय और स्वरूप दामुदर ही उनके एक मात्र सहारी थी विरह की वेदना में इन्हें ही ललिता और विशाका समझ कर तथा इनके गले से लिपट कर वे अपने दुख को कुछ शान्त करते थी स्वरूप गोस्वामी के कोकिल कूजित कंट से कविता श्रवन करके वे परमानंद सुख का अनभव करते थी उनका विरह उन प्रेम मई पदावलियों के श्रवन से जितना ही अधिक बढ़ता था उतनी ही उन्हें प्रिसनता होती थी और वे उठकर नित्त करने लगते थी एक दिन महाप्रह समुद्र की ओर जा रहे थी दूर से ही उन्हें बालुका का चटक नामक पहार सा दीखा जो भी भक्त जैसा बैठा था वह वैसे ही इनके पीछे दोड़ा किन्त भला ये किसके हाथ आने वाले थे वायकी भात आवेश के जोगों के साथ उड़े चले जा रही थे उस समय इनके संपोन शरीर में सभी सात्विक विकार उत्पन हो गई थे बड़ी ही विचित्र और पूर्व दशा थी कविराज गोस्वामी ने अपनी मार्मिक लेखनी से बड़ी ही ओजस्विनी भाषा में इनकी दशा का वड़न किया है उन्हीं के शब्दों में सुनिए प्रतिरोम कूपे माशलेर आकार तारो प्रेरोम ओदगं कदंब प्रिकार प्रतिरोमे प्रश्वेद पड़े रुधिरेर दार कंट घरगर नाहिवले रोच्चार दुई नेत्रे भरे अश्रो बहे अपार समुद्रे मिलिलायेन गंगायम नादार वैवन शंक प्राय स्वेद हेल अंग तवे कंप उठे येन समुद्रे तरंग अर्थात प्रतिरोम कूप मानो मास का फोड़ा ही बन गया है उनके उपर रोम ऐसे दिखते हैं जैसे कदंब की कलियों प्रतियक रोम कूप से रक्त की दहर के शमान पसीना बह रहा है कंट घरगर शब्द कर रहा है एक भी वन इस परष्ट शुनाई नहीं देता दोनों नेत्रों में से अपार अश्रियों की दो दहराएं बह रही हैं मानो गंगाजी और यमनाजी मिलने के लिए समुद्र की ओर जा रही हों वैवन के काल मुख संक के समान सफेद सा पड़ गया है शरीर पसीने से लदपत हो गया है शरीर में से कमकपी ऐसे उठती है मानो समुद्र से तरंगे उठ रही हों ऐसी दशा होने पर प्रव और आगे न बढ़ सकी वे थर थर कांपते हुए एक दम भूमे पर गिर पड़े गोविंद पीछे दोड़ा आ रहा था उसने प्रव को इस दशा में पड़े हुए देखकर उनके मुख में जल डाला और अपने वस्तर से वायो कनने लगा इतने में ही जगदानंद पंडित गदाधर गोस्वामी रमाई नदाई तथा स्वरूप दामोदर आदिभक्त पहुँच गए प्रव की ऐसी विचेत्र दसा देखकर सभी को परम विश्मे हुआ सभी प्रव को चारों और से घेर कर उच्च स्वर से संकीतन करने लगे अब प्रव को कुछ कुछ होश आया वे हुमकार मार कर ओट बल्ठे और अपने चारों और पूले से बटके से कुछ गवाई से इधर ओधर देखने लगे और स्वरूप गोस्वामी से रोते रोते कहने लगे अरे हमें यहां कौन ले आया गोवर्धन पर से यहां हमें कौन उठा लाया अहा वह कैशी दिवे छटा थी गोवर्धन की नीरव निकुंज में नंदलान डे अपनी वही वांश की वन्शी वजाई उसकी मीठी दुहन सुनकर मैं भी उसी ओर उटदाई प्राधा रानी भी अपने शखी सहेलियों के साथ उसी इस्थान पर आई अहा उस सावरे की कैसी सुन्दर मंद मुसकान थी उसकी हशी में जादू था सभी गोपकाएं अकीसी जकीसी भूलीसी भटकीसी उसी को लच्छ करके दोड़ी आ रही थी सहसा उह सावला अपनी सर्वस्रेष्ट शकी श्री राधिकाजी को साथ लेकर न जाने किधर चला गया तब क्या हुआ कुछ पता नहीं यहां मुझे कौन उठालाया इतना कहकर प्रह बड़े ही जोरों से हा क्रिष्ण हा प्राण वल्लव हा हिर्दैरमन कहकर जोरों से रुदन करने लगे प्रह की इस अधुत दशा का समाचार सुनकर श्री परमानंद जी पुरी और विरहमानंद जी भारती भी दोड़े आए अब प्रह की एकदम बाहे दशा हो गई थी अतहे उन्होंने श्रद्धा पूर्वक इन दोनों पूज सन्यासियों को प्रडाम किया और संकोच के साथ कहने लगे आपने क्यों कर्ष्ट किया विर्थ ही इतनी दूर आए पुरिगो स्वामी ने हसकर कहा हम भी चले आए कि चलकर तुम्हारा नित्ती ही देखें इतना सुनते ही प्रह लज्जित से हो गए भक्त विरिंद महाप्रव को साथ लेकर उनके निवास इस्थान पर आए इस भाग में इतना ही अप्रेम पूर्वक सच्चे हिर्दै से महाप्रवजी का और सभी प्यारे प्यारे भक्तों का इसमन करते हुए गदगद कंट के साथ बोलिए हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे हरी राम हरी राम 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 हरी हरी जै जै श्री रादी